जोहार दोस्तों मैं हमी तब मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोग को स्वागत करते हैं और एक ने वीडियों के साथ हैं तो फिर चलते हैं देखिए अभी हम लोग तलाप के सामने खड़े हैं और अभी मैं जारी हो गोंगी चानने के लिए तो अब इसमें सिंगल अकेले आप लोग को दिखाऊंगा कितना सारा मिलता है और क्या क्या मिलता है तो फिर फड़ा पर चलिए अगोंगी इच्वानने तलाप की तरफ लेट ना करते हैं तो फिर गाइस चलिए एक शिकला विच्छी हो गई स्वेट को फुट्टा साओर देख्योंगी इदा देख्योंगी इदा देख्योंगी कि अधर यह अधर शार साथ परगद आता है है हम देख्योंगी इस तो यह है इस तो यह एक गुंगी है और यह पकड़ी थी लेकिन वेरा हांस भाग गया इक विच्छी पूरा कि अधरिता है है कि अधर भी इस तो यह बागप आता है कि यह है अधर्ग कि आता है गाइस तबी में लेके निकल रही होगी है जंडा काफी जाना लग लगती है चलिए यहां है इतना सारा में लेक आई होगी है चलिए इसको घर लेके चलते है तो गाइस इतना मेरी हज़बन ढूड़ने हैं यहां पे देख लिजए अरभी इसको इसमें मिलाएंगे अरे गिरा उठा थंडा भी लगने बहुत ज्यादा पीछे फिलक सा भाग गया अर्वर्ण तब नमजा आता है ताम घार जा रहे हैं इसको ठंड़ बॉल करने का दोको जाओ नमजा देखता है तो देखिर दोस्तों यहां पे सबसे पहले वोगंगी और शित्वा को बॉइल कर चुक्या में देखि ten य है इसको वोइल कर दिये हैं तो देखिए इसका जो अंदर बागहा तो झाली कि देख लेजिए जिसमें बताई थी कि इसका चाहिए बतल् divergence मालांत जो वह इसका मेको खाया जाता ह בחähän को यह वला हो गया है इसको सबको ऐस by को ए那麼 तो एक यह एसा करके और यह वाला जो है इसको इसको फेक देना है जिले साइट तो इसको में अराम से जट जट अलग कर लेते हैं तो गैस यहां पर देख सकते हैं इसको अच्छे तरीके से निकाल दिये हैं तो गैस यहां पर देख सकते हैं अब कडाही मैं यहां पर चड़ा चुके हूं और कडाही मेरा गरम हो चुका है और इस पर मैं डालूँगी सर्शुकतेल तो देखिए हवा चल रहा है अपर इधर से किज़ें तो देखिए सबसे पहले यहां पर मैं तेज पत्ता डालूँगी तेज पत्ता उसके बाद में को डालना है कम से कम चार से पांच कली लसुन का तिकड़ा और पिर साथ में मैं डाल जूँगी यहां पर कटा हुआ प्यार्ज तो पर अच्छे तरीके से ब्राउन होने कर प्राइच कर ले गया है तो गैस यहां पर कुछ रेड हो गया है तो यहां पर देखिए कम से कम दो उनको भूंको फड़ेड मिर्ची डालना है यहां पर आप हारा मिर्ची को परियोग कर सकते हैं लेकिन मैं हारामित की किसी हो इसलिए यहां पर दो प्रूंगी को योज है किया आज ही मेरा बुुन चुका है आप म elabor यहां पर घूंगी को देख लिए यहां पर इसको में थोड़ा सब्धून लेना है तो गाइस यहां पर देख सकते हैं अब मैं डालूंगी इस पर जब मैस्किया हुआ आलू ग्रेवी करने के लिए थोड़ा आलू डालना जरूरी परता है यह तो और अप्शनल है आप नई भी डाल सकते हैं अब ज्यादा मसाला का यूज कर रही होगे तो मैं ज्यादा मसाला का यूज नहीं कर दी है इसको अच्छी परकार्श को फूड़ा सा इसको भून लेना है आलो को यहीं पर आपको सवादनुस्रा एक को नमक डाल लेनी है यहां पर मैं एक चमल्च नमक कॉप्योग कर दी हूं चरी अब इसको अच्छी प्रकार से भून लेला है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आलू भी मेरा भून चुका है तो सबसे पहले का अप्चरे बीच में मैं डाल देते हूं कमातर शीव यहां पर जीरा मरीच और ल उसी को मैं यहां पर डाल देते हूं मैं पहले आपको बताई थी में ज्यादा मसाला का प्रयोग नहीं कर दी हैं और यहां पर एक टेमस डाल दूंगी हल्डी का पावगर के लिए इन सारी चीजों को इस परकार से ढख देंगे अब इस पर फाली से ढख देते हैं चलिए इ मेरा लकरी भी कम हो गया तो आपको अच्छी तरीके से मसाला को भून लेना है तो दोस्तों मेरा मसाला यहां पर भून चुका है अब देख सकते हैं इस दम पूरा देखने ने इस तो लिए इस पानी डालती है इसका ग्रेवी आप अपने अनुषार से रख सकते हैं पूरा जाला ग्रेवी इसका मैं नहीं रखूंगी तो लीवित रखूंगे इसका ग्रेवी तो दोस्तों यहां पर सबसी मेरा खौल कर तयार है अब देख सकते हैं तो देखें इसको पहले चलाकर मैं आपको दिखाते हैं कि फाइनली बनकर तयार है झांते हैं